क्या आपको एग्ज़ाम के टाइम पे ऐसा लगता है कि मेरे ऊपर पढ़ाई का पहाड़ आ चुका है? मतलब पढ़ाई के नीचे दब जाते हो। अक्सर आपने ये नोटिस किया होगा, क्योंकि लगातार पेपर होते हैं। बहुत सारे पेपर, बहुत सारे सब्जेक्ट्स के बैक टू बैक पेपर आते हैं और सारे सब्जेक्ट्स की पढ़ाई आपको करनी पड़ती है साइमल्टेनियस। ऐसा नहीं है कि भाई एक पेपर का आज कर लिया, फिर एक महीना मेरे पास है और दूसरे नहीं। सारे सब्जेक्ट्स का एग्ज़ाम एक महीने के अंदर, पंद्रह दिन के अंदर होता है। तब उस वक्त ऐसा लगता है इतना सारा पढ़ाई हम कैसे करेंगे, तो हम उसके नीचे दब जाते हैं, बराबर। उसकी वजह से, उस प्रेशर की वजह से हमारा जो प्रोडक्टिव है, productivity कम हो जाती है, क्योंकि हम पढ़ाई अच्छे से नहीं कर पाते उस प्रेशर की वजह से, बराबर। तो उससे कैसे बाहर आना है, उस प्रेशर को कैसे हैंडल करना है और कैसे आप उसको अप्रोच करेंगे ताकि आपका productivity बढ़ जाए आपका, क्योंकि productivity का मतलब क्या होता है? कम समय में ज़्यादा पढ़ाई, कम समय में ज़्यादा पढ़ाई। अगर आप प्रोडक्टिव नहीं होंगे तो ज़्यादा समय लगेगा, कम समय में ज़्यादा काम करना है, बराबर। तो किसी भी चीज़ को जितना टाइम वो डिजर्व करती है उतना ही टाइम देना है, बराबर। तो अक्सर आपको मल्टीपल सब्जेक्ट्स का पढ़ाई करना होता है, तो इतने सारे सब्जेक्ट्स होते हैं, सबका पढ़ाई करना है, बराबर। तो काफ़ी समय आपने नोटिस किया है कि इसकी वजह से मुझे मार्क्स कम मिलते हैं, क्योंकि मेरे ऊपर प्रेशर, काफ़ी बच्चे बोलते हैं कि सर प्रेशर आ गया था, बराबर। तो उसके उसके लिए सॉल्यूशन क्या है और उसको कैसे आप उससे बाहर आके अच्छे से पढ़ाई कर सकते हैं, उसको ही डिस्कस करेंगे। सबसे पहला तरीका, डायरेक्ट तरीका बताऊँ, आपको समझ में आ गया प्रॉब्लम क्या है, किसको सॉल्व करना है, कौन सा प्रॉब्लम है, बराबर। स्टूडेंट लाइफ में अक्सर ये प्रॉब्लम आता है। आप कोई भी एग्जाम दे रहे हो, कोई भी एग्जाम हो, आप एकेडमिक में हो, आप आपका कॉम्पिटेटिव एग्जाम हो, आपका एंट्रेंस एग्जाम हो, कोई भी एग्जाम, बराबर। तो ये प्रेशर तो ज़रूर होता है। तो ये सबके लिए क्या कर सकते हैं? सबसे पहले प्रॉब्लम क्या है ना, जब आप सोने भी जाते हो ना रात को, आपने दिन भर पढ़ाई कर लिया, अब सोने जा रहा हूँ, तो सोने भी जाते हो तो भी आपके दिमाग में घूमते रहता है, मुझे ये ये करना है यार, मेरे सब इतना समय है, मुझे कल सारी चीज़ें एक साथ कैसे करूँगा, बराबर। तो उसके साथ साथ और भी चीज़ें होती हैं पढ़ाई को छोड़ के भी, आपकी पर्सनल लाइफ है, आप फैमिली की लाइफ है आपकी, तो आपके ऊपर और भी काम हो सकते हैं, बराबर। ऐसा नहीं है कि ट्वेंटी फोर आवर आपको सिर्फ पढ़ाई के लिए दिया गया है, बराबर, उसमें बाकी भी काम है। मान लो फॉर एग्जांपल आपको देना है कल गाड़ी सर्विसिंग करना है, कल गाड़ी आप बोला, आपके फादर ने बोला कल गाड़ी में आ, पेट्रोल ऑयल जो भी है वो डलवा के लाना, बराबर। तो वो भी काम है। ऐसे मल्टीपल काम हो सकते हैं, घर के काम हो सकते हैं, आपके फ्रेंड के साथ कहीं पे आपको जाना है, कुछ भी काम हो सकता है। तो आपको उस पर करना क्या है, मेरे लिए इंपॉर्टेंट क्या है भाई अभी, बराबर। क्योंकि दिमाग में वो सारी चीज़ें घूमती रहेगी, उसकी वजह से आप कोई भी काम ठीक से नहीं कर पाओगे। तो आपको करना क्या है, एक पेन एंड पेपर ले लो, क्या क्या काम है मेरे कल के लिए, सारे लिख के लिए, फटाफट फटाफट। तो उसमें क्या करना है, अरे हाँ आपको समझ में आएगा, अरे इसमें से तो ये सारे काम तो कोई और भी कर सकता है, बराबर। जैसे गाड़ी को सर्विसिंग कराना है, गाड़ी में पेट्रोल डालना है, घर का कोई सामान लेके आना है, या फिर फ्रेंड के साथ जाना है नहीं आना है, बराबर, फ्रेंड का कुछ काम है, किसी और को बोल सकते हो। इसमें से कई सारे काम आपको पता चलेंगे, यार ये कोई और कर सकता है, किसी और को मैं दे सकता हूँ काम, और वो हो जाएगा। हो गए, उसमें से कुछ काम और कम हो गए, बराबर। आपने क्या किया यहाँ पर, लिस्ट बनाया, एक दो तीन चार पाँच। पहला काम है मेरा क्या, मुझे स्टडी करना है फिजिक्स का, मैं एग्जाम्पल ले रहा हूँ, सब्जेक्ट कोई भी हो सकता है। फिर स्टडी करना है केमिस्ट्री का भी कल, फिर मुझे करना है मैथ भी लेना है थोड़ी देर, फिर मुझे गाड़ी का भी काम है, बराबर, बाइक का काम है मेरा, बराबर, और कोई घर का काम है। तो ये दोनों काम तो क्या हो गए आपके, कोई और कर लिया, हो सकता है, बराबर, तो करवा लो। हो सकता है एक काम कोई और कर रहा है, एक काम आपको करना पड़े, तो वो तो करना पड़ेगा फिर, बराबर, लेकिन एक तो कम हो गया। उसके बाद पढ़ाई के अंदर भी तीनों चीजें, फिजिक्स का और केमिस्ट्री का और मैथ्स का, एक साथ नहीं सोचना है, एक साथ नहीं सोचना है। मान लो फिजिक्स के कोई चैप्टर है या मैथ्स के कोई चैप्टर है, बराबर, सारे चैप्टर्स के बारे में नहीं सोचना, सारे चैप्टर्स के बारे में नहीं सोचना, बराबर। तो उसको क्या करो, सबसे पहले आपको करना क्या है इसमें से, पढ़ाई तो आपको खुद को करना है, पढ़ाई तो आप डेलीगेट नहीं कर सकते, किसी और को नहीं बोल सकते भाई मेरा पढ़ाई कर ले, <laughs> वो तो नहीं होगा, बराबर। तो ये तीन चीजें आपको करनी पड़ेंगी, बराबर। ये पहला काम करना है आपको कि मुझे करना क्या है, बराबर, मेरा प्रायोरिटी क्या है, और उसमें से ऐसी कुछ चीजें होंगी जो सिक्स नंबर सेवन नंबर और भी हो सकता है, जो ऐसी चीजें होंगी जो नहीं किया तो भी चलता है, वो खाली वाली आपके दिमाग में घूमते रहते, तो उनको छोड़ दो, बराबर। और कुछ चीजें ऐसी होंगी जो कल नहीं करनी है, फिर भी दिमाग में है मेरे, उनको कल ही नहीं करना है या जल्दी नहीं करना है, वो वो मैं बाद में भी कर सकता हूँ, तो उनको बाद में डाल दो भाई, बराबर। देखो कुछ चीज़ें इंपॉर्टेंट नहीं होती उनको छोड़ दो, कुछ चीज़ें कोई और कर सकता है उसके ऊपर डाल दो, बराबर। कुछ चीज़ें बाद में भी की जा सकती हैं, आपको पता चलेगा जब आप लिस्ट करोगे, बराबर, तो वो बाद में डाल दो, तो बहुत सारी चीज़ें कम हो जाएंगी। अब प्रायोरिटी जितनी मुझे अभी करनी है वही मेरे पास है, बराबर। मतलब काम आपके काफ़ी कम हो गए, लिस्ट काफ़ी कम हो सकती है, हो सकती है, बराबर। हो सकता है किसी के दो काम कम हो जाए, किसी के चार काम, किसी के पांच काम। हो सकता है किसी के काम कम नहीं हो, लिस्ट वैसी की वैसी रही, क्योंकि सारे इंपॉर्टेंट है सर और सारे सब कुछ करनी है मुझे। लेकिन नहीं, आपको पता तो चला एटलीस्ट कि करना ही है मुझे। अब हम प्लान बना सकते नेक्स्ट, जब आपको बर्डन लगता है, जब आपको ऐसा लगता है सब कुछ मेरे ऊपर आ गया एक साथ, बराबर, उसका रीजन क्या है? आपके दिमाग में चीजें घूमती रहती है। Get it out of your head, मतलब क्या, दिमाग से बाहर निकाल दो उसको, क्योंकि दिमाग में रखने से फायदा तो नहीं होने वाला, काम तो नहीं होने वाले ऑटोमेटिक, बराबर। तो खाली खाली दिमाग में क्यों रखे उसको, बराबर। एटलीस्ट दिमाग से बाहर करो, पेपर पे डालो उसको, पेन एंड पेपर पे डालो, दिमाग से बोलो, आराम से सो जाओ, कल देखते हैं, बराबर। अब, अब, अब हो सकता है इसमें से मान लो कोई एक काम आपने लिया, मैथ का काम तो छोटा नहीं होगा, पूरे मैथ्स की पढ़ाई करनी है, उसमें कई सारे चैप्टर्स होते हैं, मैथ के पार्ट वन पार्ट टू भी होता है, हो सकता है, डिपेंड्स ऑन आप कौन सी एग्जाम दे रहे हैं, बराबर, आप कौन सा पेपर कॉम्पिटेटिव एग्जाम, डिपेंड्स, बराबर। मैथ्स में पार्ट्स भी हो सकते हैं या एक सब्जेक्ट भी हो सकता है, बराबर, उसमें एमसीक्यू भी हो सकता है, बड़े बड़े लेंथी सॉल्यूशंस भी हो सकते हैं, बराबर, किसी भी प्रकार का हो सकता है। तो मैथ्स एक सब्जेक्ट भी पकड़ा तो भी उसमें बहुत काम करना पड़ेगा, बराबर, एक ही सब्जेक्ट। तो चलो शुरू करते हैं। अब मैंने यहां पर लिया उसको, मैथ को, तो इसको हम करेंगे ब्रेक इट डाउन, क्योंकि दूसरी सबसे बड़ी वजह है जिसकी वजह से आपको प्रेशर फील होता है, वो है कॉम्प्लेक्सिटी, बराबर, डिफिकल्ट, डिफिकल्ट लगना, बहुत मुश्किल लगना, बराबर। क्यों? क्योंकि एक काम पकड़ा तो वो भी काम मुश्किल है, बराबर। तो उसको क्या करेंगे, कैसे उसको करेंगे? एक सब्जेक्ट लिया, चलो मैंने मैथ्स लिया, अब मैं उसको क्या करूंगा, ऑफ कोर्स मैथ्स में तो चैप्टर्स होते हैं, तो मैं पूरे मैथ्स के बारे में नहीं सोचूंगा, अब मैं चैप्टर वाइज सोचूंगा। तो मैंने क्या किया, अभी मैंने चैप्टर वन ले लिया, बराबर, फिर मैंने चैप्टर टू ले लिया, फिर मैंने चैप्टर थ्री ले लिया। कितने चैप्टर कितने भी हो सकते हैं, पाँच से सात दस कितने भी हो सकते हैं, बराबर। फॉर एग्जांपल मैंने तीन चैप्टर के बारे में अभी सोचा, तीन चैप्टर का मैं अलग-अलग प्लान बनाऊंगा। और जब कभी भी पढ़ाई का प्लान बनाते हो आप, डेली प्लान मत बनाना, बराबर, क्योंकि पढ़ाई ऐसी चीज होती है एक दिन में वो पूरा कवर नहीं हो सकता। अगर आपके पास मल्टीपल सब्जेक्ट्स है, तीन सब्जेक्ट है, चार सब्जेक्ट है, पांच सब्जेक्ट है, तो एक दिन में सारे सब्जेक्ट्स कवर करने की कोशिश मत करना, क्योंकि ना घर का ना घाट का, एक भी सब्जेक्ट अच्छा नहीं होगा। हाँ? तो उसको क्या करो आप, डिवाइड करो वीक में, एक हफ्ता मेरे पास क्या है, वन वीक। हमेशा ध्यान में रखो, मैं वीकली प्लान पे चल रहा हूं, मैं वीकली प्लान पे चल रहा हूं, बराबर। तो मैं मैथ, फिजिक्स, केमिस्ट्री मैं एक हफ्ते में उनको करूंगा, जितना भी पार्ट हो सके, एक चैप्टर मैथ, एक चैप्टर केमिस्ट्री, एक या दो दो चैप्टर, तीन तीन चैप्टर, डिपेंड्स कितने बड़े बड़े चैप्टर है उसके ऊपर, बराबर। तो हमेशा प्लान बनाते वक्त वीकली बनेगा, क्योंकि एक दिन का पीरियड बहुत कम होता है प्लान बनाने के लिए, और आपको फील भी नहीं होगा। हमेशा आपको ऐसा लग रहा है आप डेली प्लान बनाओगे तो आपको एट द एंड ऐसा लगेगा दिन रात को कि यार मेरा काज हुआ ही नहीं आज। इसके अच्छा वीकली प्लान बनाओ कभी भी, remember this, weekly plan is always better. उसके बाद <clears throat> आप चैप्टर भी, एक चैप्टर तो मैथ्स के कई चैप्टर बड़े होते हैं, बड़े होते हैं कि नहीं, तो उसमें मैं चैप्टर को भी डिवाइड करूंगा। टाइप वन, ये मेरा चैप्टर का टाइप टू, ये मेरे चैप्टर का टाइप थ्री, बराबर। टाइप वाइज चैप्टर को डिवाइड करो। अब देखो कितना बड़ा काम था मेरे पास। मैं क्या किया उसको, पहला स्टेप वन, मैंने लिस्ट निकाली तो मुझे पता चला यार यही इतने ही लिस्ट में मेरे इंपॉर्टेंट है, बराबर। तो फिर मैंने लिस्ट में से कोई भी एक उठाया, ये मेरा स्टेप टू। फिर मुझे वो भी बड़ा लगने लगा था, फिर मैंने क्या किया, स्टेप थ्री चैप्टर्स में डिवाइड किया। फिर मुझे क्या लगा, चैप्टर को भी मैंने डिवाइड किया step four, step one, step two, step three, step four, बराबर। तो इससे हुआ क्या, इससे काम तो कम नहीं हुआ सर, इससे क्या काम कम हुआ हमारा? हमें करना तो बड़े करना पड़ेगा, लेकिन अब आपका दिमाग जो है काम करना शुरू करेगा विदाउट गेटिंग द प्रेशर। आपका बहुत ज्यादा प्रेशर कम हो जाएगा, मैं लिख के देता हूं। क्यों? क्योंकि आपके पास अब प्लान है, प्लान है आपके पास, क्योंकि दिमाग को पता, दिमाग का तो हमेशा काम ही होता है यार सारी चीजें इसमें घुमा दो, जब तक ये प्लान नहीं करता उसको दिमाग में डाल दो, सारी चीजें घुमाओ। तो आपका काम है दिमाग को बताओ भाई मेरे पास ये प्लान है, तो दिमाग आपने जो प्लान बनाया वही दिमाग घुमाएगा आपको, उसके अंदर ही घुमाएगा, बराबर। बाकी चीजें दिमाग से हटा दी, तो दिमाग अब मैंने सोचा अभी टाइप वन करना है, तो दिमाग में क्या आएगा, सिर्फ टाइप वन ही आएगा, बराबर। फिजिक्स का सेम, केमिस्ट्री का सब्जेक्ट का नाम आपका कोई भी हो सकता है, बराबर। तो मुझे अभी पता है मैं टाइप वन करूंगा, टाइप टू करूंगा, टाइप थ्री करूंगा, क्योंकि मैं अभी टाइप्स इतने छोटे छोटे काम करके मेरा ये पूरा काम हो गया, तो मेरा चैप्टर वन खत्म हो गया। मुझे सुकून मिल रहा है अब। क्यों? क्योंकि मेरा काम हो रहा है, क्योंकि मैंने उसको प्लान बनाया, डिवाइड किया।
और मैं उसको एक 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 खत्म करके चैप्टर वन, सिमिलरली चैप्टर टू के टाइप्स, चैप्टर थ्री के टाइप्स, और जैसे ही चैप्टर चैप्टर कवर होंगे मेरा मैथ्स कवर होगा, बराबर। और आपको ऐसा लगा यार मेरे तीन टाइप हो गए मैथ्स के, अब मैं फिजिक्स लेता हूँ, फिजिक्स के तीन टाइप हो गए, केमिस्ट्री के तीन टाइप, तो वीकली प्लान प्लान बनाओ, सारे सब्जेक्ट्स एक वीक में सारे सब्जेक्ट्स मेरे पढ़ाई होना चाहिए, जितना भी हो, एक एक चैप्टर हो, दो दो चैप्टर हो, एक दिन में सब कुछ नहीं हो सकता, रिमेंबर दिस, एक दिन का प्लान कभी नहीं बनाना, टाइम टेबल जब आप, ठीक है। तो इस तरीके से मेरा यही कहना है, मेरा इसलिए मैं ये बनाया हूँ, इसलिए बता रहा हूँ कि ज़्यादातर बच्चों का यही प्रॉब्लम है कि वो सारी चीज़ें, सारे सब्जेक्ट, सारे जितना है एक साथ सोचते रहते हैं, इस वजह से कुछ भी नहीं होता। तो ये मत करो, अगर प्लान बनाओगे, डिवाइड करोगे, कुछ तो होगा, कुछ ना होने से अच्छा है कुछ तो होगा, और ऐसे करोगे तो बहुत कुछ होगा, कुछ तो नहीं बहुत कुछ होगा। Try it.